हलो फ्रेंड्स वेलकम टो आई चैनल मल्टी रोज लाइफ दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आप हल्दी की चाय कैसे पियें जिससे जोडों के दर्द में अराम मिलें साथियों हम इस चैनल में आपके लिए आयुरवेदिक और घरेलू उपायल लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिजर्च और एक्सपर्ट्स की राय से होते हैं ताकि आप हमेशा स्वास्त और खुशहार रहें यदि आप चाते हैं कि हेल्ट से रिलेटिड जानकारियां आप तक पहुँचती रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सभी नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें दोस्तो जोडो का दर्द हमें पेरों में गुटनों में कोनियों में गर्दन बाजों और कूले में हो सकता है जोडो का दर्द शेरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है काफी समय तक बैठे रहने से सफर करने से या उमर बढ़ने से भी हमारे जोडों में दर्द होने लगता ह गुटने अकड़ जाते हैं या दर्द करने लगते हैं जिसे हम जोडो का दर्द कहते हैं तो दोस्तो आज के हम अपनी इस वीडियो में इस जोडो के दर्द से निजात पाने के आयरुवेदिक उपचार आपको बता रहे हैं जिनसे आप अपने जोडों का दर्द असानी से दूर कर सकते हैं तो चलिए बताते हैं आपको जोडों के दर्द को दूर करने के लिए कैसे करें हल्दी की चाय का सेवन तो दोस्तो उसके लिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं तो इसमें अगर आप चाहें तो मिठास के लिए शेहद भी डाल सकते हैं अब हम आपको बताते हैं कैसे बनानी है हल्दी की चाहे दो गिलास पानी को उबलने रख दे अब इसमें हल्दी और अद्रक पाउडर डाल दे और फिर इस मिक्षरन को 10-15 मिनड़ तक उबलने दे अब इसके बाद आप इसमें शेहद भी डाल सकते हैं दोस्तो जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसे आप चाहे की तना सेवन करें और इस चाहे को दिन में दो बार सेवन करें साथ ही इस चाहे के सेवन से कुछ ही दिनों में ऐसे रिजल्ट आईंगे जो आपको हिरान कर देंगे इस चाहे के सेवन से जोड़ो का दर्द देखते ही देखते गायब हो जाएगा दोस्तो और भी ऐसे तरीके हैं जिनसे आप अपने जोडों के दर्द से राहत पा सकते हैं उसमें मालिश सबसे ज्यादा कारगर होती है अब बदाम के तेल, जेतुन के तेल, सरसो या फिलनारियल के तेल की मालिश कर सकते हैं आप इन में से कोई भी एक तेल लेकर उसे हलका गरम कर ले और फिर दर्द वाली जगा की मालिश करें इससे भी जोडों के दर्द में बेहत जल्दी अराम मिलता है दोस्तो लहसुन भी जोडों के दर्द दूर करने के लिए बेहत कारगर होता है सुबा शाम खाना खाते वक्त लहसुन का सेवन किया जाए तो जोडों के दर्द में अराम मिलता है या फिर आप सरसों के तेल में लहसुन की कलिया डाल कर उसे भून सकते हैं और फिर उस तेल से दर्द वाली जगा की मालिश करें इससे भी आपको जोडों के दर्द में अराम मिलेगा तो दोस्तों ये हमने आपको बताई ऐसी चाय जिसके सेवन से आपके जोडों की समस्या देखते ही देखते दूर हो जाएगी तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दीगे यह जानकारी आपके लिए लाबदायक होगी ऐसी ही जानकारिया हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे बाई, टेक केर, बी हैपी, धन्यवाद